हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 2023 Harley-Davidson 500cc के बारे में जिसके स्पाइड इमेजिस आ चुकी हैं और यार काफी ज्यादा अच्छी लग रही है ऐसा लग रहा है कि हाँ अब कुछ टाइम में यह लॉंच होने वाली है इसके प्राइस के बारे में इसके इंजन के बारे में और डिटेल्स के बारे में हम डीपली बात करेंगे तो वीडियो म की एंट्री लेवल बाइक समझ सकते हैं और मैं कई वीडियो में बता चुक हूँ आपको पहले भी पता होगा कि इसको एक्चुली हार्ले डेविटसन और क्यूजे मोटर जो एक चाइनीज कंपनी है जो बैनिली की एक पेरेंट कंपनी है वो दोनों मिल के इसको बना रहे ह हैं और दोनों कंपनियों के बीच में कुछ ऐसी डील हुई है कि मिड और स्माल रेंज की जितनी भी कपैस्टी की इंजन की बाइक से वह सारी की सारी की यूजे मोटर्स हारले डिविटसन के लिए बनाएगी और हारले डिविटसन सिर्फ देचेगी वैसे तो भाया यह यह 500cc का जो इंजन यूज किया गया है वो बैनिली क्या एक इंजन है जो अल्रेडी लियंसीनो 500 में आपको देखने को मिल जाएगा और देखिए आपको पता ही है मैं पहले भी बता चुका हूँ कि यहां पे हारले डेविटसन के लिए को नया इंजन तयार नहीं किया जा रहा आल्रेडी जो क्योजे मोटर्स के पास जो इंजन है और आपको पता है उसकी एक कमपनी है तो जो इंजन यहां पर यूज किया जाएंगे इंजन के बारे में डिटेल में बताता हूँ आपको 500cc का यहां पे पैरलल ट्विन इंजन रहने वाला है यहां पे वी ट्विन भी कि आपको पावर मिल जाएगी 46 Nm का आपको टॉर्क मिल जाएगा और 6 गेर साथ में मिल जाएगे स्लिपर कलच वगरा भी आपको मिल जाएगा तो देखिए भाया इंजन बहुत ज्यादा शांदार है अगेन मैं वह कहना चाहूंगा कि VTWIN होता तो ज्यादा बेटर लगता लुक्स वाइज परफॉर्मस वाइज देखा जाए तो यह इंजन बैस्ट है लेकिन लुक्स वाइज ओविसी बात है स्पेशली लियोन सीनो 500 में यूस हो रहा है अपसाइड डाउन फॉक्स हो गया मोनो शॉक्स शस्पेंशन हो गया इवन एलॉय वील भी बैनिली से लिये गया है अब यह बाई कुछ ऐसी लग रही होगी आपको कि यह हारले कम और बैनिली जा रहा है लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि देखें हार्डवेर भले इंग्नेयों ने बैनिली से लिया है लेकिन लुक्स और जो एक सिगनेचर स्टाइल है वो आपको हारले डेविडिसन का ही मिलने कि आपको मिलने वाले हैं इवन अगर आप इसके टेरड्रॉप फ्यूल टैंक की तरफ देखेंगे तो यह भी हारले डेविडिसन के ही स्टाइल का है सिंगल पोड इंस्टूमेंट कंसोल भी यह आपको हाले डेविडिसन जैसा लगने वाला है रेयर व्यू मिर्स हो गया औ और जो स्टाइल है वो टोटली हारले डेविडिसन से लिया गया है तो आप इसको ना बैनली और हरले डेविडिसन का एक मिक्स प्रोडक्ट समझ सकते हो इसको हारले बैनली कहलें तो ज्यादा बेटर रहेगा या फिर बैनली डेविडिसन कहलें तो वो ज्यादा बेटर श कि यह 2023 में launch हो सकता है प्राइस की बात करूँ तो भया प्राइस अगर आप दिहान से देख रहे होंगे तो लियोन सीनो 500 का जो प्राइस है दिल्ली में वो आपका 5,48,000 के करीब है तो मतलब काफी महंगी है यह लेकिन अगर मैं बात करूँ तो अगर हारले डेविडसन में यह launch होती है तो यह around 6,00,000 के आसपास ही पढ़ने वाली है मतलब सेम ही price होने वाला है जो लोग यह सोच रहे हैं कि यह classic को टक कर देगी या interceptor को टक कर देगी तो ऐसा कुछ नहीं है इसका price इन बाइकों से यह mid segment नहीं है अगर मैं इंडिया की mid segment की बात करूँ तो 200cc या 300cc यह mid segment आप समझ सकते हैं engine wise basically price ज़्यादा matter करता है क्योंकि इंडिया में अपना डेड़ से 2,00,000 की बाइकों को ज़्यादा mid segment की या निए धाय लगा लिजिए 2,50,500,000 की बाइकों को mid segment समझा जाता है तो कही ना कहीं भले 200cc के engine में ही बाइक निकाले है Harley Davidson लेकिन जो price value है वो 2,00,000 के अंडर रखे तो बहुँ ज़्यादा better रहेगा चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पर अंतर समाप्त करते हैं वीडियो लगी यह ज़रूर बताईएगा और क्या आप Harley Davidson लेना चाहते हैं मुझे comment section में ज़रूर बताईएगा तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही तब तक के लिए जैहिंद बंदे बात रहाँ